ओके स्टुडेंट्स आज हम लोग नंबर सिस्टम को लर्ण करने की ट्रिक सीखने वाले हैं ज़र देख लेते हैं हमारे पास एक ट्रिक है एन डवलू आई क्यू चलिए स्टार्ट करते हैं एन इस्टैंड्स फॉर नैचरल नंबर्स एक ऐसा ग्रूप माल लेते हैं कि यह नंबर लाइन है नंबर लाइन में ऐसे नंबर्स का ग्रूप जो की आपके वन तो थ्री फोर फाइब इस तरह से बढ़ता है वह कहलाता है आपका नैचरल नंबर तेन होल नंबर होल नंबर आपका जीरो इंक्लूप जाता है यह कहीं तक भी जा सकता है इसको कुछ ऐसे रेप्रिजिट कर लेता है तेन होल नंबर आ गया होल नंबर में आपका जीरो भी इंक्लूप हो जाता है यानि नैशनल नंबर के साथ ताथ आप जीरो एट करते तो आपका व्होल नंबर शीद करते यह कोलन फक्र निजल टो है इंतीजर इंतीजर क्या होते हैं the जिसको हम रेप्रेजेंट करते हैं जेट से, चलिए, देख लेता है, इसको कुछ ऐसे रेप्रेजेंट कर लेता है, नमबर लाइन में कोई भी नमबर आपका इंटीजर कहलाएगा, बट एक चीछ ध्यान रखने हैं हमको, कि यह अफसर कर होल नमबर जैसे ही आते हैं, जैसे क माइनस 5 या माइनस 4, माइनस 3, माइनस 2, माइनस 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, ना कि 5.1, 5.2, क्योंकि वो फिर इर्रेजनल नमबर हो जाते हैं, तो आप देख सकते हैं, यह जंप करके हम इसको अंडेस्टूट कर सकते हैं, हर एक नमबर में जंप करके, बीच के गैप में हमें जिजिट है अगला जो ग्रुप है वो है आपका रेस्नल नमबर, जो देख लेते हैं, इस चीज को अभी जो हम बात कर रहे थे कि इंटीजर जम करके चलते हैं, तो रेस्नल नमबर इंक्लूडिग इज इंटीजर उनके बीच वाले डिजिट को भी यूज करते हैं जैसे 3.5 या फिर हम बहुत सकते हैं 7 by 2 यह जो 7 by 2 है यह पार्ट है आपका rational number का 7 by 2 यहाँ पर आ जाते हैं जिरा देख लेते हैं इसके कुछ examples हम लोग यही पर कर सकते हैं तो इस number line में पढ़ने वाला हर एक digit आपका rational number होता है लेकिर इसकी एक condition है condition यह है कि इसकी जो form है वो p upon q form होनी चाहिए where q will not be equal to 0 और यह कहलाएगा rational number for example 2 by 1 4 by 3 where q 0 नहीं है q 0 नहीं है यह p upon q form है अगला आता है real number अब real number जो होगा आपका real number का understood करने के लिए हमें एक चीज समझनी होगी irrational number अभी हमने rational number understood किया था अब एक number आता है irrational number तो जो real number होता है वो आपका rational और irrational दो number के groups को मिला करके बनता है irrational number कहां से आते है इस इस नंबर जैसे कि उसको थोड़ा से यहां पर अलग से समझ लेता है इस नंबर इस नंबर होते हैं जैसे रूट तू रूट थ्री रूट फाइब रूट सेवन ट्विटीटीटू बाइस सेवन इस आर देशनल लंबर नॉन टर्मिनेटिंग if written in the form of p upon q form तो जो भी उसका divisor होगा वो इसे कभी भी कितने भी decimal तक हम जाएं कभी terminate नहीं होगा और खास बात और एक non non recurring मतलब कभी digits भी repeat नहीं होगे जो decimal places में digits आती जाएंगी जैसे 22 by 7 आप लोग 22 by 7 में 7 से divide करके check करिएगा कभी भी 7 उसको completely divide नहीं कर सकता और कभी भी same digit repeat नहीं होगी और यही चीज इसको क्या बना देती है? irrational बनाती है तो यह एक अलग तरह का set है जो की इसी number line में लाई करता है और इस irrational और इस rational इन दोनों को मिला करके आपका जो set त्यार होता है वो कहलाता है real number आप समझ रहे होंगे कि इन दोनों set को तैयर करके real number बन जाता है there after होता है complex number complex number यह है आपका real number then है आपका complex number complex number नाम से ही clear है कि एक complex number यानि जटिल संख्या कोई तो complex number basically किसी भी number line में अगर हम number line को positive digits के लिए count कर रहे होते हैं तो उसी समय एक और imaginary यानि negative type के जो एक और दूसरे dimension में जो हम एक number line count कर रहे होते हैं अगर हम उन दोनों को मिला रहे हैं यहीं real number plus imaginary number line इन दोनों को मिला करके बनता है आपका complex number हला कि complex number की study हमारे लिए भी required नहीं है higher classes के लिए जनूरी है यह तो अभी हम इसको समझ लेते हैं तो इसको याद रखने का हमारे पास एक trick है नाविक race नाविक रेस नाविक और इस तरीके से हम इने learn रख सकते हैं ठीक है और एंग झाय